जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम 16 दिन चलने वाले महालक्ष्मी व्रत की जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, यह व्रत देखिए राधा अष्टमी से प्रारंभ होता है और 16 दिन तक चलता है। कई लोग अनंत चतुर्दशी के दिन ये धागा अपने हाथ में बांधते हैं, जिसे 16 गांठ लगाकर हाथ में बांधा जाता है। कई लोग देखिए अष्टमी से एक दिन पहले अपने हाथ में धागा बांधते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम 16 दिन चलने वाले महालक्ष्मी व्रत में किया जाने वाले उपाय बता रहे हैं। अगर आप व्रत करते हैं तो बहुत ही श्रेष्ठ है। अगर आप व्रत नहीं भी करते हैं तो अगर आप ये दो तीन उपाय करेंगे तो निश्चित ही आपके ऊपर माता लक्ष्मी की कृपा होगी और आपकी जो भी मनोकामना है वो शीघ्र ही पूरी होगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने B S Sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। महालक्ष्मी के व्रत में देखिए एक कच्चा सूत्र हाथ में बांधा जाता है, जिस पर 16 गांठें लगाई जाती हैं। धागे को हल्दी से रंग लिया जाता है और उसमें 16 गांठ लगाकर स्त्री अपने बाएं हाथ में और पुरुष अपने दाएं हाथ में बांधता है। यह व्रत देखिए स्त्री पुरुष दोनों ही रखते हैं, तो कोई भी यह व्रत रख सकता है। अगर आप व्रत नहीं रख सकते तब भी अगर आप माता लक्ष्मी का नियमित रूप से पूजन करते हैं और इन उपायों को करते हैं तो माता लक्ष्मी के आपके ऊपर कृपा अवश्य ही होगी और जो भी आपकी मनोकामना है धन की या संतान की, वो अवश्य ही पूरी होगी। इस व्रत को देखिए रखते समय माता लक्ष्मी के धन लक्ष्मी स्वरूप या फिर संतान लक्ष्मी स्वरूप की पूजा करनी चाहिए। पूजा के लिए सबसे पहले पूजा स्थल पर हल्दी से कमल बनाएं, उस पर माता लक्ष्मी की मूर्ति स्थापित करें। अगर मूर्ति है तो, नहीं तो आप उनकी मतलब तस्वीर भी ले सकते हैं। पूजा में अगर आपके पास श्री यंत्र है तो उसको भी रखना चाहिए। माता लक्ष्मी का प्रिय यंत्र माना जाता है। साथ ही सोने चांदी के सिक्के, फल फूल एक साफ स्वच्छ कलश में पानी भरकर पूजा स्थल पर रखना चाहिए। माँ लक्ष्मी की रोज इसी पूजा स्थान पर देखिए फल पुष्प अक्षत से पूजा करें। दोस्तों, अगर आपके पास देखिए माता लक्ष्मी की तस्वीर है या भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की तस्वीर है तो नित्य प्रति आपको पूजन अवश्य करना चाहिए। और माता लक्ष्मी को देखिए 16 दिन तक मतलब पूजन तो अवश्य करें और साथ ही अगर आप 16 दिन में कभी भी अगर कमल का पुष्प अवश्य अर्पित करना चाहिए। आपको 16 दिनों में एक बार तो अवश्य ही कमल का पुष्प अवश्य अर्पित करना चाहिए। माता लक्ष्मी को देखिए लाल चुन्नी अवश्य ही चढ़ाएं, हल्दी और कुमकुम का टीका अवश्य लगाएं। और साथ ही जो हम उपाय बता रहे हैं धन प्राप्ति के लिए, देखिए आपको 7 पीली कौड़ी अवश्य लेनी चाहिए। आपको किसी भी पूजा के स्थान मतलब दुकान में मिल जाएगी। आप 7 पीली कौड़ी ले आए। अगर पीली कौड़ी ना मिले तो आप जो सफ़ेद वाली पीली मतलब कौड़ी होती है वो भी ला सकते हैं। उनको हल्दी कुमकुम लगाकर माता लक्ष्मी के सामने अवश्य ही अर्पित करें। और देखिए सुबह के समय तो आपको माता लक्ष्मी का पूजन अवश्य करना है, लेकिन माता लक्ष्मी का जो आगमन का समय माना जाता है और प्रदोष काल यानी संध्या के समय जब आप दोबारा आरती करते हैं तो गाय की घी का दीपक जलाना चाहिए। अगर गाय के घी ना हो तो आप कोई सा भी घी ले सकते हैं, नहीं तो तिल का तेल ही ले लें। उसमें चुटकी भर हल्दी डालकर या फिर केसर डालकर आपको दीपक जलाना चाहिए।
साथ ही देखिए माता लक्ष्मी के किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं या लक्ष्मी चालीसा का पाठ कर सकते हैं या महालक्ष्मी स्रोत का पाठ करें। साथ ही दोस्तों ये 16 दिन चलने वाले महालक्ष्मी व्रत में देखिए श्रृंगार, 16 श्रृंगार का बहुत अधिक महत्व माना जाता है। तो आप 16 श्रृंगार माता रानी को अर्पित करके किसी भी सुहागन महिला को दान अवश्य करें। आप अपने घर में ही किसी भी सुहागन स्त्री को दे सकते हैं। दोस्तों यह बहुत ही श्रेष्ठ व्रत माना जाता है क्योंकि माता लक्ष्मी ने स्वयं यह एक ब्राह्मण को बताया था, तभी से यह व्रत रखा जाता है। और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए अगर आप नित्य प्रति माता लक्ष्मी के आगे घी का दीपक जलाते हैं, उनके मंत्रों का जाप करते हैं, तो निश्चित ही आपकी जो भी मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होती है। दोस्तों अगर आप 16 दिन तक अगर आप संकल्प करते हैं कि आप इस तरह से माता लक्ष्मी का पूजन करेंगे या व्रत करेंगे, तो आपको जो रक्षा सूत्र होता है, जो 16 गांठों का जो धागा होता है, वो अवश्य ही अपने हाथ में मतलब बांधना चाहिए। महालक्ष्मी व्रत की देखिए पूजन विधि और व्रत कथा हमने अपने चैनल में डाल रखी है, अगर आप देखना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। दोस्तों यह बहुत ही श्रेष्ठ व्रत माना जाता है माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का। आप इन छोटे छोटे उपायों को करके अपनी जो भी मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। साथ ही दोस्तों जो आपने देखिए पीली कौड़ी अर्पित करी है, जैसे 16 दिन होने के बाद उनको आप अपने तिजोरी में रख सकते हैं। देखना आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थायी रूप से वास अवश्य ही होगा। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।